नमस्कार साइसन स्टडी जोन में आप सभी लोगों का स्वागत है और आज के अध्यन का विशे है अथर्व वेद का एक खुबसूरत विचार एक सू विचार तो आईए इसका अध्यन करते हैं happiness will not come from happiness but only from pain. We know the value of standing in shade only after roaming in the hot day sun. इस खुबसूरत मैसेज के जरिये एक संदेश, उपदेश, सू विचार का प्रस्तुति करन किया गया है स्पस्टि करन किया गया है अध्यर्व वेद से लिया गया यह कोट हमें यह बताता है कि मानव जीवन में जो खुसियां आती है वो खुसियों से नहीं आती है खुसी उपलब्धी की प्राप्ती जो है वो दर्द कष्ट और पीरा से प्राप्त होता है हम गर्मी के दिनों में पेड के नीचे मिलने वाली छाया से जो राहत का अनुभव करते हैं आनंद की अनुभूती करते हैं वो हमें तब ही प्राप्त होता है जब हम कड़ी धूप में भटकते रहते हैं और अचानक कोई पेड दिखता है उसके नीचे जाते हैं उसकी छाया में जाते हैं राहत का अनुभव करते हैं आनंद की अनुभूती होती है उसे महशूस करते हैं वो हमें तभी उसका एहसास होता है, उसकी वैल्यू समझ में आती है कि गर्मी के दिनों में छाया का क्या महत्व है जब हम धूप में भटकते रहते हैं, ठीक उसी प्रकार से मानव जीवन में जो उपलब्धी है, जो खुसियां है, वो भी काफी स्ट्रगल करने से हासिल होती खुसियों से और आराम से हासिल नहीं होती, धन्यवाद